Rahul को तो सबक सिखाया, लेकिन कप्तान Rohit को बाहर कर कौन दिखाएगा उनको आईना। जी हाँ, अगर हम भारतीय cricket की बात करें तो एक बड़ा बदलाव हमें न्यूजीलैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट मुकाबले में देखने को मिला। हालाँकि टीम की प्लेइंग इलेवन की चर्चा अगर हम करें तो वहाँ पर एक दो नहीं बल्कि तीन बदलाव कप्तान Rohit ने किए, लेकिन उसमें जो सबसे चर्चित बदलाव रहा वो कमाल लाजवाब Rahul का रहा। कमाल लाजवाब Rahul को प्लेइंग इलेवन से बाहर किया गया, ShubmanGill की एंट्री हुई तो ये चर्चा शुरू हो गई कि कमाल लाजवाब Rahul के ऊपर से कप्तान Rohit शर्मा का विश्वास उठ चुका है, भरोसा उठ चुका है। यही नहीं, गंभीर भी जो बैक करते हुए नजर आ रहे थे एक दिन पहले तक कमाल लाजवाब Rahul को, उनकी भी एक न चली एक न सुनी गई और कप्तान Rohit ने बड़ा फैसला लेते हुए KL Rahul को बाहर का रास्ता दिखाया। हालिया प्रदर्शन की बात हो रही है, यह बताया जा रहा है कि हालिया प्रदर्शन कमाल लाजवाब Rahul का उतना अच्छा नहीं है, वो अपना स्थान खुद खो बैठे हैं। उनको कभी ओपन Rohit ने कराया, कभी चार पे खिलाया, कभी पांच पे खिलाया, कभी छह पे खिलाया, लेकिन अपना स्थान स्थापित भारतीय टीम में कमाल लाजवाब Rahul नहीं कर पाए। चलिए हम मान लेते हैं कि KL Rahul का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, KL Rahul संघर्ष कर रहे हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन क्या KL Rahul की जो निरंतरता नहीं है वो सिर्फ और सिर्फ उनकी एक कमी है? क्या ये कमी बाकी अन्य बल्लेबाजों की नहीं है? क्या विराट कोहली के अंदर भी वही कमी इस वक्त नहीं दिख रही है? क्या Rohit शर्मा जो भारतीय टीम के कप्तान है वो क्या निरंतर रूप से स्कोर कर रहे हैं? सबसे बड़े सवाल ये उठते हैं। वो तो लोअर मिडिल ऑर्डर का धन्य मानिए, वो तो ध्रुव जुरेल का धन्य मानिए, कुलदीप यादव का धन्य मानिए, SarfarazKhan का धन्य मानिए कि इंग्लैंड के खिलाफ आपकी आन बान शान मान सब कुछ उन लोगों ने बचा लिया था, अन्यथा Rohit शर्मा ने कहीं का नहीं छोड़ा था। विराट उस श्रृंखला में मौजूद नहीं थे, जितने भी अनुभवी खिलाड़ी थे कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाए थे। इंटेंट के नाम पे वही 40-50 रन और फिर आउट हो जाना। लेकिन बात जब कमाल लाजवाब Rahul की आती है तो उनके ऊपर यही उंगली उठाई जाती है कि निरंतर तौर पे ये प्रदर्शन करते हुए नहीं दिखते हैं, और जब बलि का बकरा बनना होता है तो मात्र Rahul का नाम सामने आता है। लेकिन Rohit को कौन सबक सिखाएगा? लेकिन Rohit को कौन आईना दिखाएगा कि कप्तानी के नाम पर आप भी सिर्फ और सिर्फ नाजायज फायदा उठाते हुए दिख रहे हो, क्योंकि आप इंटेंट की बात करते हो, आप इंटेंट की जरूर चर्चा करते हो। जब आप बल्लेबाजी करने उतरते हैं ताबड़तोड़ अंदाज में रन बनाते हैं, लेकिन 50, 55, 60 जाते जाते आप बोल जाते हैं। आप इंटेंट के नाम पर अपना विकेट फेंक देते हैं और दबाव बाकी बल्लेबाजों के ऊपर आ जाता है। ऐसा ही कुछ Rohit शर्मा का सफर रहा है जब से वो कप्तान बने हैं। बड़ी पारियां लगातार नहीं आई हैं उनके बल्ले से, यही छोटी मोटी पारियां आई हैं, लेकिन वो भी इंटेंट के नाम पर इस वक्त चर्चित बनी हुई हैं। अगर हम Rohit शर्मा के टेस्ट cricket की बात करें, इस वक्त के आंकड़े की बात करें, जब से बांग्लादेश टेस्ट श्रृंखला का आगाज हुआ है, वर्ल्ड कप के बाद की बात करें, चर्चा करें, तो वहां पर बांग्लादेश के खिलाफ पहले मुकाबले में 6-5 बनाते हैं, दूसरे मुकाबले में 23-8 बनाते हैं, फिर न्यूजीलैंड के खिलाफ अगर हम मुकाबले की बात करें तो पहली पारी में दो, दूसरी पारी में स्टार्ट मिलता है तो बावन तक किसी तरीके से पहुंचते हैं, विकेट फेंक देते हैं। और आज के मुकाबले की बात कर लेते हैं पहली पारी की, तो भैया एक या दो रन बनाकर वो पवेलियन जा बैठे हैं। भारतीय पिचों पर अब बातें चर्चा यहां की करते हैं। यहां पर शुरू में बल्लेबाजी करना आसान होता है। यहां पर जब आप तेज गेंदबाज के खिलाफ खेलते हैं तो ये उम्मीद जताई जाती है कि आपके ओपनर्स अच्छा खासा शुरुआत देंगे, आपके ओपनर बड़ी पारियां खेलेंगे, लंबी पारियां खेलेंगे, टिकेंगे, डटेंगे, अड़ेंगे। ये भारतीय पिचों की अक्सर निशानी रहती है कि ओपनर्स को फायदा होता है और लंबी पारियां वो खेलना जानते हैं। लेकिन कप्तान रोहित शर्मा ऐसा कुछ करते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। कप्तान रोहित शर्मा इंटेंट के नाम पर टेस्ट Cricket में भी अपना विकेट फेंकते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनके बल्ले से भी बड़ी पारियां नहीं आई हैं, जिस तरीके से कमाल लाजवाब राहुल के बल्ले से नहीं आई हैं। वहीं अगर हम राहुल की बात करें तो जो इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट श्रृंखला हुई थी, बाहर होने से पहले, चोटिल होने से पहले वो शतक ठोक कर गए थे। फिर उसके बाद यहां पर बांग्लादेश के खिलाफ चर्चा करें तो एक अर्धशतक बांग्लादेश के खिलाफ वो शतक ठोके हुए थे। और यहां पर आए इस श्रृंखला के पहले मुकाबले में तो 46 पर भारतीय टीम आउट हुई थी। तो आप क्या सोचते हो कि कमाल लाजवाब राहुल उस 46 में कितना का योगदान दे देंगे? फिर उसके बाद दूसरी पारी में जरूर राहुल के बल्ले से रन नहीं निकलता है, तो क्या राहुल के लिए सिर्फ एक पारी और आपके लिए 10 पारियां? आखिर ये कहां का इंसाफ है, ये कहां की बात है? और रोहित शर्मा को आखिरकार कौन ऐसा खिलाड़ी है जो कि आईना दिखा सकता है, ये बता सकता है कि रोहित भाई अब इंटेंट के नाम पे आप अपना विकेट फेंकना बंद करिए, आप भी बड़ी पारियां खेलिए, निरंतर रूप से खेलिए और भारतीय टीम को ठोस शुरुआत दिलाइए, खासकर टेस्ट मुकाबलों में ठोस शुरुआत दिलाइए, क्योंकि सख्त जरूरत है, सख्त दरकार है। और आपके इंटेंट के नाम पर दबाव मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजों के ऊपर पड़ रहा है, जिस कारण से राहुल का बलिदान चढ़ रहा है। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि राहुल की जो बलि चढ़ी है वो सही चढ़ी है या फिर गलत, और रोहित शर्मा भारतीय टेस्ट टीम में जगह डिजर्व करते हैं या नहीं करते। मिलते हैं आपसे अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और Cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।